अमने कोई नाटक मत करना, वरना तुझे धक्के मार कर घर से बाहर निकाल देंगे। दूसरे दिन विशाल रीना को लेकर घर आता है, मंजू और सेट पन्नालाल रीना को देख कर बहुत खुश होते हैं और उसका स्वागत करते हैं। अपने ही पती को किसी दूसरी औरत के साथ देख कर आरती मन ही मन रो पड़ती है, लेकिन वो कुछ नहीं कहती, रोते हुए वो अपने पिता सूरज के पास जाती है, और उसे सारी बात बताती है। आरती बेटा, तु सारी चिंता छोड़ कर बस मातारानी की पूजा अर्चना में अपना ध्यान लगा, अब वही तेरी नईया पार लगाएंगी। जी पिता जी, अब मुझे मातारानी पर ही भरोसा है। रीना के सामने घर के सभी सदसे आरती की बहुत बेज़ती करते थे। आरती, रीना के लिए नीबू का शर्बत बना कर लाओ, और माने गौन के लड़ू बनाए है, वो भी लेकर आना। डार्लिंग, ये कौन है? ये हमारी नौकरानी है, काफी साल से हमारे घर में काम कर रही है न, इसलिए घर के सदसे जैसी हो गई है, इसके पिता जी हमारे घर में नौकर है है। विशाल की बात सुनकर आर्ती रसोई में जाकर जोर-जोर से रोने लगती है, तब ही वहां मंजू आ जाती है, तुझे कहा था कि रीना के सामने कोई नाटक मत करना, तू ऐसे नहीं मानेगी, तुझे इस खर से निकाल कर बाहर फेग देंगे तब तू मानेगी। आर्ती जट से अपने आसु पोच्चती है और रीना के लिए शर्बत और लड़ू लेकर विशाल के कमरे में जाती है, वहां विशाल बड़े प्यार से रीना के पेट को सहला रहा था, अपने ससुराल में आर्ती खून का घूंट पीकर रह रही थी, और बस माता रानी का न आसमोनी है, एक घर में दो-दो अनुष्ठान नहीं हो सकते, तुम कहीं और जाकर अपना ये नाटक करो, आर्ती के सास ससुरू से घर में नवरात्री की पूजा करने के लिए मना कर देते हैं, जिसके बाद आर्ती अपने पिता सूरज की जोपडी में नवरात्री पूजा क जै शामा गौरी तुमको निशदिन ध्यावत हरी ब्रह्मा शिवरी जै अंबे गौरी माग सिंदूर बिराजत टीको म्रिगमद को मैय टीको म्रिगमद को उच्वल से दो नैना उच्वल से दो नैना चंद्र बदननी को जै अंबे गौरी कनक समान कले वर रक्तांबर राजे मैय रक्तांबर राजे रक्त पुष्प गल माला रक्त पुष्प गल माला कंठन पर साजे जै अंबे गौरी अश्टमी के दिन आर्ती ने प्रसाद बनाया और कंचको की पूजा की और उन्हें भोग लगाया इधर आर्ती के ससराल में रीना की गोद भराई के रस्म की तैयारी हो रही थी रीना अपने कमरे में तैयार हो रही थी तब ही विशाल वहां आता है रीना किसी से फोन पर बात कर रही थी तुम चिंता मत करो डार्लिंग गोद भराई के रस्म में मुझे जितने गहने मिलेंगे मैं वो सब लेकर तुम्हारे पास कल ही आ जाओंगी और मैंने तो यहां के तिजोरी की चाबियां भी हत्ले आ ली है विशाल के माता पिता ने पोते के आने की खुशी में तिजोरी की चाबियां भी मुझे दे दी है बहुत जल्द मैं सारे सामान के साथ तुम्हारी बाहों में रहूंगी विशाल रीना की सारी बाते सुन लेता है ये तुम किस से बात कर रही हो रीना विशाल को सामने देखकर रिना हर बड़ा जाती है और उसके हाथ से फोन छूट कर नीचे गिर जाता है विशाल वो फोन उठा लेता है फोन के उस तरफ से किसी दूसरे आदमी की आवाज आ रही थी विशाल फोन कार्ट देता है और अपने पेता सेट पनना लाल और मा मंजू को सारी बात बताता है उधर मंजू का अलग ही रोना था हाए राम लगता है इस घर में पोता कभी नहीं आएगा मा किसी और के पाप को मैं अपना नाम तो नहीं दे सकता ना रीना के पेट में किसी और का बच्चा है मेरा नहीं ये तो हमें लूटकर कल यहां से भागने वाली थी अब गोद भराई के रस्म की सारी तैयारी हो चुकी है अब हम क्या करेंगे मालिक आप गोद भराई की रस्म अपनी बहु आरती की कीजिए आरती मा बनने वाली है क्या हाँ मालिक नवरात्री पूजा के अंतिम दिन कंचकों को प्रसाद खिलाने के बाद आरती की तबियत आचानक खराब हो गई मैं बैद जी को बुला कर लाया मैंने सुचा था शायद अपुवास के कारण आरती की तबियत बिगड गई होगी लेकिन बाधाई हो सूरज तुम्हारी बेटी मा बनने वाली है आरती एक महिने के गर्ब से है ये सब नवरात्री पूजा और माता रानी की कृपा से हुआ है मालिक सूरज की बाद सुनकर मंजु ने आरती को गले से लगा लिया सभी ने आरती से अपने कुकर्मों की माफी मांगी और आरती की गोदभराई की रस्म पूरी की गई विशाल ने पुलिस बुला कर रीना को हवालाद भेश दिया और आठ महिने बाद माता रानी की कृपा से आरती ने एक सुन्दर सी बेटी को जनम दिया बोलो माता रानी की जै शेरावाली की जै पहाडावाली की जै गरीब की दुरगा भगती जै अम्बे गौरी मैया जै शामा गौरी तुमको निश्दिन ध्यावत हरी ब्रह्मा शिवजी ओम जै अम्बे गौरी अरे भुला रुख बेटा ले ये माता रानी का प्रसाद खाके जा ले हाथ आगे कर ओहो मा पहले ही देर हो रही है लाव जल्दी जल्दी का काम शैतान का होता है बेटा आराम से चाब आराम से तो बस आप ही रह सकती हो माजी ये आराम से बैठ गए तो घर कैसे चलेगा, जाओ जी, जल्दी जाओ आप, मा जी के पास तो कोई काम है नहीं, सारा दिन माता रानी के सामने घंटी बजाने के सिवाए, भोला अपने खेत के लिए निकल जाता है, ना तो उसने मीना को उसके व्यवहार के लिए टोका, और ना ही मंगला उसे कुछ क चुका था, दूसरी तरफ मंगला सारा दिन बस मा दुर्गा की भक्ती में ही लीन रहती थी, उसे दुनियादारी से कोई मतलब भी नहीं था, ना उसे मीना से कोई उम्मीद थी, और ना ही भोला से, उसे तो बस अपनी माता रानी का साथ ही चाहिए था, जो उसके पास था, माते, ये मंगला आपकी परमभक्त है, लेकिन इसकी ये बहु इसे कितना प्रताडित करती है, ना तो उसे ठीक से खाने को देती है, और ना ही पहनने को, इसका बेटा भी इसकी परवा नहीं करता, माते, आपको नहीं लगता कि मंगला को आपकी मदद की आवश्यक्ता है, मनुष्य को हर समय होती है। लेकिन उसे पूरा कैसे करना है? ये तो मनुष्य के अपने हाथ में ही होता है। विधी के विधान में सभी का भाग ये लिखित है। थोड़ा धीरच रखो। जैसे मंगला के मन में मादुर्गा बसी हुई थी, ठीक वैसे ही मादुर्गा भी मंगला से बहुत प्रेम करती थी, लेकिन फिर भी अभी मंगला को बहुत कुछ सेहना था मीना, बिटी, कल से नवरात्रे शुरू हो रहे हैं, तो मातारानी की पूजा का सामान चाहिए था, और मेरे व्रत भी होंके तो माजी, देखे आपको व्रत रखने है तो शौक से रखे, लेकिन एक बात साफ साफ सुन लीजे, आपके लिए फल, मेवा और ये पूजा का इतना महगा सामान लाने के लिए पैसे नहीं है हमारे पास, सब कुछ तो आपके साम नहीं है, पता नहीं फिर भी आपको कुछ दि इतना कहकर मीना वहाँ से चली गई, मंगला ने बड़ी उमीद भरी नजरों से भोला की तरफ देखा, लेकिन भोला ने भी उसकी उमीदों को पल भर में तोड़ दिया मा मीना ठीक ही तो कह रही है, वैसे भी तुम्हारा हर दिन तो माता रानी के नाम से ही शुरू होता है, और उनी के नाम के साथ खत्म भी होता है, तो फिर ये नवरात्री पर वरत रखने से क्या खास हो जाएगा, खाम खाँ तुम्हारी तबियत बिगड जाएगी, और फिर डॉक्टर की फीस और दवाईयों पर